आज मैं आपको बेवी बूट्स बनाना सिखा रही हूँ इसमें करीब 75 ग्राम अपने को उन चाहिए अपन चाहें तो एक कलर की उन को भी यूज़ कर सकते हैं और दो कलर की उन से भी बना सकते हैं मैंने इसमें दो कलर की उन यूज़ करी हैं सबसे पहले हम फंदे डालने इसमें 27 फंदे डालेंगे और ये बूट साल से सवा साल बच्चा आराम से पहन सकता है इसमें 27 फंदे अपन डालेंगे देखिए पहले अपन फंदे डालना सीखते हैं किस तरीके से डालती हैं इस तरीके से अपन 27 फंदे गिन कर डाल लेंगे इस तरीके से ऐसे लिया फिर ऐसे किया ऐसे ऐसे लिया ऐसे किया फिर ऐसे ऐसे किया ऐसे किया फिर ऐसे इस तरीके से अपन 27 फंदे गिन कर डाल लेंगे अब हम गिल लेते हैं, ये कितने फंदे हो गए हैं हमारे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा, सोला, सत्रा, अटिस, छब्विस, सत्ताइस ये हमारे तीन फंदे जादा हैं, ये हमने 27 फंदे कर ली है, अब हम इन 27 फंदों को उल्टा ही उल्टा बुनेंगे इसको हम उल्टा इस तरीके से बुनेंगे, ये धागा अपना आगे की तरफ करा, शुरू की जोट सिलाई होती है, थोड़ी सी तायट चलती है, इसलिए हम कोफंदे को थोड़ा सा ढीला करके इस तरीके से निकाल निकाल के बुनना पड़ता है पहली सलाई हम पूरी इसी तरीके से उल्टी बुन लेंगे ये देखिए इस तरीके से इसको उल्टा ही उल्टा बुन लेंगे पूरी सिलाई हम इसके से उल्टी उल्टी बुनेंगे, इस तरीके से फंडे को दूचा करके fe sự इस तरीके से हम बूनते जाएंगे, इस तरीके से यह देखिए, यह हमारी सिलाई, उल्ट को इल्टी हमने बुनली, कि यह लाश पंदा हमने उल्टा बुल लिया, अब हम उल्टी तरफ से भी उल्टा बुनेंगे, सीटी तरफ से भी उल्टा बुनेंगे, दोनों तरफ से हम इसे उल्टा ही उल्टा बुनेंगे, पहला पंदा उतार लेते हैं इस तरीके से, जिससे कि हमारी फली अच्छी सी आए और इस तरीके से हम दूसरी बैक वाली जो सिलाई है उसको भी उल्टा बनेंगे इस तरीके से हमने पहली सिलाई भी उल्टा बनी और दूसरी सिलाई जो उल्टे तरफ से है उसको भी उल्टी बनी इस तरीके से हम 16 सिलाई करेंगे 16 सलाई मतला 16 सलाई सीधी 16 सलाई उल्टी 32 32 सलाई हम करेंगे इस तरीके से ये देखिए ये हमारी सीधी तरब से सलाई भी उल्टी-उल्टी हो रही है इस तरीके से हम कर लेंगे अभी मैं आपको यह 16 सिलाई पूरी होएंगी तब आपको दिखाती हूं यह अपनी अभी दो सिलाई हो गई है एक सीधी एक उल्टी इस तरीके से हम 32 सिलाई करेंगे 16 सीधी स्योधा उल्टी अब यह कैसे गिनेंगे यह गांठे दिख रही है ना हमको इस तरीक तरफ से भी 30 आएंगे दोना तरफ से 30 आएंगे इस तरीके से यह 32 सिलाई जो है कर लेते हैं 16 काठे हम को इस तरीके से दिखेंगी जब यह सोला हो जाती है मैं आपको फिर बताती हूं यह देखे फ्रेंट्स अपने यह बत्तिस लाई कर ली है पीछे सोला पीछे यहां से स इस तरीके से यह अपने को दिख रहा है अब हम इसे घटाएंगे यहां से हम यह घटाने वाला जो क्रम करना है वह हमको सीधी सिलाई पर करना रहता है हम 9 फंदों को घटाएंगे तो देखिए किस तरीके से घटाते हैं यह हमने दो फंदे बुने इस तरीके से बुन लिया फिर ये पहले फंदा जो है इसको इस तरीके से निकालेंगे इसके पीछे से ओके ये देखिए ये इसको इस तरीके से लिया ये उतार दिया एक, दू, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, अब हम ये गिल लेते हैं, ये हमारे पास अठारा फंदे बचने चाहिए, तो देखिए तीन, छे, नौ, बारा, पंदरा, सोला, सत्रा, अठारा, ये इस फंदे को भी ये अठारा हो गए, तो इस फंदे, अब इसी हमारे बचे हुए फंदे हैं, इनको हम पूरी सलाई, उल्टी-उल्टी कर लेंगे, इस को इस तरीके से, पूरी सलाई को हम उल्टा-उल्टा कर लेते हैं, ये 27 कुल टोटल फंदे 27 थे, जिसमें हमने 9 घटा दिये, अब बचे 18, तो ये हम बचे हुए 18 फंदों को पूरा बुन रहे हैं, इस तरीके से करेंगे, लाश बंदा रहता है, उसको ऐसे आगे करके अगर पूनते हैं अपन, तो फली थोड़ा अच्छी आती है, उसके बाद देखें फ्रेंट्स, अब हमारी ये उल्टी वाली सलाई है, इस उल्टी सलाई पे ही हम कलर चेंज करेंगे, तो देखिए इस इस तरीके से ये हमारा है, ये रखा वुआ है, इस में हमको उल्टी सलाई में हमको कलर चेंज करना है, तो ये प्रकति हमने दोसरे कलर का पर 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 कलर का हम यलो कलर से बना रहा थे, अब हमने पर पल कल Mülle race, लि चमश बाया है, इस पर पर पल को हम लगाएंगे, इस में त इस तरीके से प्राणी वाली येलो धागा ठाओं रूलेती है। इस तरीके से प्वूरी सलाई को हम बुनेंगी। करने पर हम दूके करने ब попल में दूक चब्सक्थ यर्लोक की दूक करेंगी। तो देखिए फ्रेंड्स, थोड़ा सा हम इस चीज को समझ लें, हम इसकी डिजाइन हलका सा इसको अच्छा लूग देने के लिए इसमें डिजाइन थोड़ा सा चेंज कर रहे हैं, अभी तक हम जो उल्टी उल्टी श्लाई बुन रहे थे, अब हम उल्टी न बुनके, ये उल करेंगे अभी तक हम उल्टी उल्टी सिलाई कर रहे थे सीधे तरफ से भी सीधी उल्टी तरफ से भी उल्टी और सीधे तरफ से भी उल्टी पर अब हम क्या कर रहे हैं सीधी सिलाई पे हम इसको सीधा बुन रहे हैं इस तरीके से देखिए हम इसको सीधा बुन रहे हैं पूर यह देखिए, सीधी सिलाई हो गई, अब हम उल्टी सिलाई आ गई, तो उल्टी सिलाई पे हम उल्टा ही बुनेंगे, इस तरीके से उल्टी सिलाई पे हम उल्टा ही बुनेंगे, तो यह देखे फ्रेंट्स हमारी दो सिलाई होगी और हम तीसरी सिलाई जो है उसको सीधी सिलाई पे हम सीधा ही बुनेंगे सीधी सिलाई पे सीधा मतलब टोटल हमको चार सिलाई करनी है दो उल्टी दो सीधी अभी तक हम सारा का सारा उल्टा ही उल्टा बुनते आ रहे थे, पर अब हमने यह थोड़ा सा color change में जरा सा change किया है, हमने उल्टी सलाई पर उल्टा बना है, और सीधी सलाई पर हमने सीधा बना है, एक color की जो हम बनेंगे, वो 4 सलाईया को करेंगे हम, चार सेलाई बनेंगे तो इस तरहिके से हम ने हैं चोथी सलाई आगई है इसको हम उल्टा उल्टा हो लेहें लिंगे देखे फरेंट्स अब लए फर्पल करराओ की बना लिया हो आहिए जार लरा है अब हम यल्लो करें है पहले इस यल्लो कररके कि हम उल्टे सिलाई पे बुन लेंगे इस तरीके से इसको टायट कर लीजिए टायट करके पूरी सिलाई हमको उल्टी हुल्टी चार सिलाई बुननी है उसमें हमने उल्टा सीधा बुना था बस यह बात ध्यान रखनी है इसमें हम उल्टी हुल्टी बुनेंगे बस इस तरीक से हम करने के बाद अब आप देख लीजी इसमें हमने छे डाली हैं यह परपल कलर की एक दो तीन चार पांच छे और यलो कलर की एक दो तीन चार पांच तो इतना बुनने के बाद मैं आपको फिर बताऊंगी देखे फ्रेंट्स यह जो हम बना रहे थे यह छे हमारे कंपलिट हो गए हैं और यह लो की पांच कंपलिट हो गई हैं अब इस तरीके से हमने जो फंदे घटाए थे वो ही फंदे हम नौ फंदे इतर बढ़ाएंगे तो सीधी सिलाई पर यह बढ़ाना रहता है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ बस अब यह हमको कुशनी करना है यह नौ फंदे हमारे जो हमने डाल लिया है इनको हमको बुल लेना है उल्टा उल्टा जिस तरीके से हमने नीचे बत्तित सिलाई करी थी सोला सीधी सोधा उल्टी उसी तरीके से हम इसको बुन के इसको कम्प्लिट पूरा कर लेते हैं इस तरीके से उल्टी उल्टी सिलाई सिलनेंगे और हमको उल्टी उल्टी ही करनी है इसको कर ली दिया करें आप फिर हम बताते हैं देखी फ्रेंड्स यह हमारा पूरा कम्प्लिट हो गया है अब इसको हम एंड करने पर जा रहे हैं अब हम इसको सारे फंदे घटाके इसको हम हम खतम कर रहे है सारे फंदों को देखी किस तरीचे से कर रहे हैं यह सारा फंदे हम घटाते जा रहे हैं अब इस तरीचे से एक बुना एक उतारा ये देखे फिर इस तरीके से एक बुना उतारा इस तरीके से हम सारे फंदे उतार लेंगे देखी फ्रेंट्स सारे फंदे घट चुके हैं ये लाश फंद आपना है इसको भी अपन घटा के निकाल दे रहे हैं ये सारे फंदे अपने खतम हो चुके हैं इससे ऐसे करके किठान बाद कर इसे निकाल दीची है ऐसे ये अपना मौजा की बुनाई खतम इसको इस तरीके से करने के बाद अब अपन इसको उल्टा करके इसकी अब सिलाही करेंगे इसको उल्टा करके सिलाही करेंगे अपन तो इस तरीके से ये जो है यहां से इसकी सिलाही करेंगे और ये सिलाही करेंगे पहले पहले अपन यहां की चलाई करना शू करते हैं। सूई में धागा डालना थोड़ा सा कठीन होता है। इसलिए अपन क्या करेंगे इसको इस तरीके से देखिए। ये ऐसे टेप लगा लिजीए इसमें। इस तरीके से आप टेप लगा लेंगे। तो सुई में धागा बड़े जल्दी से फटा-फट से डल जाता है यह देखिए इस तरीके से यह किया और अपनी यह सुई में डाल दीजिए इस तरीके से डाला यह अपना टेप वाला हैसा जो है इसको कट करके निकाल दीजिए इसको अब अपन सिलते हैं पहले अपन जो है यह नीचे वाला तो इसको ऐसे साइड मिला लीजिए इस तरीके से ये साइड मिलाकर सिलेंगे अपन, डौनल साइट मिलाते हुए पहां, निशिंग देते हुए इस तरीके से सिलते जाएंगे अपन, देखिए है। ये, डौनल आइंड मिलाकर इस तरीके से इसको कॉर्डर तक पूरा सिलेंगे अपन इस तरीके से ये पूरा अपन एंड तक आ गए कॉर्णर तक और ये अपन इस तरीके से इसको पक्का करने के लिए इसमें गिठान लगाते हुए इसका लाच तक ऐसे सिल देंगे अपन एक गिठान और माल लेते हैं जिससे कि ये लूज नहीं रह जाए कहीं से भी और ये गिठान मार के इसको कट कर देते हैं ये देखी फ्रेंट्स ये पूरी साइड अपनी सिल गई है अब अपन इस साइड को सिलेंगे ये साइड अपनी इधर से लेके यहां तक सिली जाएगी और यहां से यहां तक पहले अपन यहां तक सिलेंगे फिर इसको थोड़ा अलग शेप में गोलाई देकर सिलना रहेगा पहले अपन इसको इतना यहां तक यल्लो वाला पोर्शन सिल लेते हैं इस तरीके से यह सामने से मिलाते हुए यह इस तरीके से इसको अपन सिलते जाते हैं यह देखिए इस तरीके से गोलाई देते हुए थोड़ा सा इससे की शेप अच्छी आए यह इस तरीके से अब इसकी हम गोलाई से लेंगे देखो थोड़ा सा इसका डिफरेंट तरीके से सिलना है इसका यह हमको गोलाई शेप देनी है इसलिए हम इसे डीला-डीला करते हुए इसको अभी हम ऐसे तरीके से ऐसे गोलाई में लेते जाएंगे अभी हम खीचेंगे नहीं इसको सिंपल धागे में डालते जाएंगे और यह ऐसे गोलाई शेप देते हुए나 को पूरा देखो इस तरीके से निकालेंगे इसको पूरा इसमि को गोलाई तक लेकर आएंगे इसको इस सरी हिए रिखिए इस तरीके से यह थोड़ा सा यहां इस तरीके से यह यह पूरा यहां तक खोलाई में हमें से लेकर आगा है यह देखिए यह पूरा धागा हमने इसको डाल दिया अब हम इसको क्या करेंगे इस तरीके से खीच देंगे पूरा यह देखिए यह पूरा धागा हमने ऐसे खीच दिया देखो यह गोलाई शेप देने के लिए यह देखो यह पूरा ऐसे खीच गया अब इस गोलाई देखो पूरा इसको फिर थोड़ा सा यह उपर कटिप है इसको पक्का करेंगे इस तरीके से आप इसको दौना तरफ से जोड़ते हुए यह देखिए इस तरीके से जोड़ते हुए इसको गोलाई शेप से पक्का करेंगे अपन इसको यह देखिए यह अपना पूरा राउंड शेप हो गया अपना इसको फिर लॉक करेंगे जिससे कि ये निकल नहीं जाए धागा और पूरा अच्छे से देख लिए ये पूरा सिल गया इजर इस धागे को हम कट कर देंगे देखिए थोड़ा सा मैं आपको दिखा देती हो भी ये देखिए इस तरीके से ये सिल गया अब ये ह यह पूरा इसल गया बस अब ये वाला पोर्शन और हमारा सिलने का रह जाता है इसको भी सेम प्रोसीजर से ही हम इसको भी सिल लेंगे दूसरा वाला गोला भी हम इसको जैसे हमने उसको शेप दी थी ऐसे गोलाई में डालते हुए धागे को पूरा कॉर्णर सा इसे घुमा अंदर की तरब से ऐसे गोलाई देते हुए यह अपना कॉर्णर आगया इस तरीके से यह देगि को पूरा का दागा जासे हमने खीचा था ऐसे यहां पर भी हम इस दागये को कौर्नर तक लाकर इसills कीचेगः की पूरा का पूरा धागा हमने खीच दिया इसको गोलाई की शेप देते हुए ऐसे हम खीच लेंगे जैसे हम ने वहाँ पर शेप दी इसी तरीके से यहाँ पर भी पॉंट्स मिलाते हुए टाइट खीच के पॉंट्स मिलाकर इसकी हम पक्की सिलाई कर देंगे इसको इस तरीके से इस तरीके से इसको पूरा का पूरा सिल गया ही है हमारा ऐसे गोलाई शेप देते हुए इसकी जैसे नौट्स बहन देंगे अभी हम इसको दागे को कटनी करेंगे यह देखिए इस तरीके से इसको सीधा करते हैं अपन यह हमारा सीधा हो गया देखिए किती सुन्दर शेप आई है इसकी इसको ऐसे यह देखिए अब इसकी उपर हम यह छोटा सा फूल है इसको इसको इसकी उपर लगाएंगे यह देखिए इस तरीके से देखिए यह दूसरा इसका सैट है यह रखा है इस तरीके से हम इसको अंदर की तरफ से उपर डालेंगे, जिससे ये धागा हमको दिखाई ना दे, इस तरीके से ये इसको बीच में डालो, दो तिन बार हम उपर नीचे इसको ऐसे ले कर जाएंगे, फिर हम नीचे डालेंगे अंदर, इस तरीके से ये निकाल लिया, फिर ले कर जाएंग इस तरीके से गोलाई से देंगे जिससे कि हमारा ऊपर धागा दिखे नहीं और यह अच्छे से सिल लेंगे हम मजबूती से ऐसे गोलाई शेप देते हुए इसको सिलेंगे अभी यह देखिए अभी थोड़ा सा यह है इसको हम एक दुबार और कर लेंगे तो यह पूरा पक्का हो जाएगा अच्छे से इस तरीके से इसको कर लीजिए इस तरीके से हमने डाला यह से और यह टायट खीतेंगे जिससे की ऊपर से हमको धागा नोटीस ना हो यह दिखिए अब ये देखिए मेरे ख्याल से देखो विलकुल अच्छे से नॉट लग गई है ये विलकुल देखिए बिलकुल हिल नहीं रहा है ये अभ इसका हम अंदर लाष्ट ले जाकर इसके हम अंदर की तरफ से ऐसे नॉट लगा के इसको बंद कर देंगे इस फूल में हम दो-तिन रंग जैसे हमने इसको तीन रंग यूज करके बनाएंगे तो इसकी हम मैचिंग बच्चों के कपड़ों के चार-पांस कपड़ों में हमारी इसकी मैचिंग हो सकेगी बाकी अपकी इच्छा है एक कलर से भी बना सकते हैं यह जैसे पन चोटी हुदते हैं उसकी तरह को कर और फिर इसको सिलकर हमने गोलाई शेप दे कर इसको बनाया है बहुत आसान तरीके से यह बन जाता है और यह आपके दोनों बूट तैयार है देखिए वैसे तो यह छोटे बच्चे के साब है पर यह उन इतनी सॉफ्ट और वैसी है इसको आराम से धाई साल दो धाई साल के बच्चे तक भी आराम से से पहन सकता है इस तरीके से मोड करके इसको रगदी देखिए कितनी प्यारी शेप आई है धन्यवाद फ्रेंड्स अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिए और सब्सक्राइब करिए